शुक्लाम्बरधरं विष्णुं शशिवर्णं चतुर्भुजं प्रसन्नवदनं ध्यायेत् सर्वविघ्नोपशान्तये। ॐ श्रीकृष्णपरब्रह्मणे नमः। ध्यानश्लोकाः। पार्थाय प्रतिबोधितां भगवता नारायणेन स्वयं। व्यासेन ग्रथितां पुराणमुनिना मध्ये महाभारतम्। अद्वैतामृतवर्षिणीं भगवतीम् अष्टादशाध्यायिनीम्। अम्ब त्वामनुसन्दधामि भगवद्गीते भवद्वेषिणीम्। ॐ श्रीकृष्णपरब्रह्मणे नमः। ॐ कृष्णाय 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 नमः।
सभी को सुप्रभात और जय श्री कृष्ण। आज हम रामसुख रामसुख दास जी द्वारा रचित गीता दर्पण में परमात्मा और जीवात्मा का स्वरूप इसके बारे में जानेंगे। तो कहा है गीता में, जीवात्मा परमात्मा च तत्वतो अभिन्न एव च लक्षणेषु द्वयोः साम्यम कृष्णेन कथितम स्वयं। तो उपासना की दृष्टि से ना तीन परमात्मा के स्वरूप है, ठीक है। पहला सगुण निराकार, एक मिनट, एक है सगुण निराकार, एक है निर्गुण निराकार और एक है सगुण साकार, ठीक है। ये तीन डिफरेंसेस हैं, सगुण निराकार, निर्गुण निराकार और सगुण साकार। तो जब हम सौंदर्य, माधुर्य, दिव्य गुणों से उक्त और प्र-, प्रकृति और उसके कार्य संसार से परिपूर्ण रूप से व्यापक परमात्मा जो हैं।
सगुण निराकार कहलाते हैं। ठीक है, सगुण निराकार कौन है? जब हम सौंदर्य देखते हैं, माधुर्य, ये सारे दिव्य गुणों को देखते हैं और संसार में जो पूरी तरह से व्याप्त परमात्मा है उनको देखते हैं, तो वो सगुण निराकार कहलाते हैं। जब साधक परमात्मा को दिव्य गुणों से रहित मानता है, अर्थात उसकी दृष्टि केवल निर्गुण परमात्मा की तरफ रहती है, तब परमात्मा का वो स्वरूप निर्गुण निराकार कहलाता है। जब कोई गुण नहीं है, केवल परमात्मा पे फोकस है, तो वो निर्गुण निराकार कहलाएगा। और सगुण निराकार जो होता है, परमात्मा जब अपनी दिव्य प्रकृति को अधिष्ठित करके अपनी योग माया से लोगों के सामने प्रकट हो जाते हैं, तब वो सगुण साकार कहलाते हैं। ठीक है, अब ये डिफरेंसेस पता चल गया आपको कि जब हम, जब जो ईश्वर सब जगह व्याप्त है, उसके जो गुण हैं वो गुणों, गुण वाला है और वो पूरी जगह व्याप्त है, वो हो गया सगुण निराकार। और जब वो प्रकट हो गया तो हो गया सगुण साकार। और अगर वो खाली ईश्वर के बिना गुण वाला है और सब जगह व्याप्त है तो वो है निर्गुण निराकार। तो ये तीन डिफरेंसेस हैं। ठीक है, तो गीता इन तीनों स्वरूपों का गीता में कैसे वर्णन हुआ है, पहले लेके चलते हैं सगुण निराकार, जब उसके गुण तो हैं और वो सब जगह व्याप्त है। अभ्यास योग से युक्त एकाग्र मन से परम पुरुष का चिंतन करते हुए शरीर छोड़ने वाला मनुष्य उसी को प्राप्त होता है, जो सर्वज्ञ, पुराण सबका शासक, सूक्ष्म से सूक्ष्म सबको धारण करने वाला, अचिंत्य रूप, अज्ञान से अत्यंत परे और सूर्य की तरह प्रकाश स्वरूप है, उसका चिंतन करते हुए अचल एवं मन योग बल के द्वारा प्राणों को भ्रुकुटी के मध्य में लगाकर शरीर छोड़ने वाला मनुष्य उसी परम दिव्य पुरुष को प्राप्त हो जाता है, जिसके अंतर्गत सभी प्राणी हैं और जब सब में जो सब में व्याप्त है। उस परम पुरुष को अनन्य भक्ति से प्राप्त करना चाहिए, जिससे संपूर्ण संसार व्याप्त है। उस परमात्मा का अपने कर्मों के द्वारा पूजन करके मनुष्य सिद्धि को प्राप्त हो जाता है। ठीक है, ये रास्ता हमें पता है सगुण निराकार का, कि आपको यहाँ पर जो है दोनों भौओं के बीच में अपने प्राणों को टिकाकर इसी पर फोकस करना है, तो आप उस पुरुष को प्राप्त हो जाएंगे। दूसरा है निर्गुण निराकार, जिसको वेद वेत्ता लोग अक्षर कहते हैं, वीतराग यति लोग जिसमें प्रवेश करते हैं और जिसको प्राप्त करने की इच्छा से ब्रह्मचारी लोग ब्रह्मचर्य का पालन करते हैं। उस पद को मैं कहूंगा जो अक्षर, अनिर्देश्य, अव्यक्त, सर्वव्यापी, अचिंत्य, कूटस्थ, अचल और ध्रुव तत्व की उपासना करते हैं।
एक्सेट्रा। ठीक है, ये हो गए निर्गुण निराकार। अब तीसरे आते हैं सगुण साकार। अनन्य चित्त वाले जो भक्त नित्य निरंतर मेरा चिंतन करते हैं, जैसे इस्कॉन वाले, उनके लिए मैं सुलभ हूँ। महात्मा लोग मेरे को प्राप्त होकर फिर दुखालय और अशाश्वत पुनर्जन्म को प्राप्त नहीं होते हैं। दैवी प्रकृति के आश्रित महात्मा लोग मेरे को संपूर्ण प्राणियों का आदि और अव्यय मानकर अनन्य चित्त से मेरा भजन करते हैं। जो भक्त भक्ति पूर्वक पत्र, पुष्प, फल, जल आदि मुझे अर्पण करता है, प्रेम पूर्वक दिए हुए उस उपहार को मैं खा लेता हूँ। अनन्य भक्ति से ही मैं जाना जा सकता हूँ, देखा जा सकता हूँ और प्राप्त किया जा सकता हूँ। तो ये हो गया सगुण साकार। अब सगुण निराकार, निर्गुण निराकार और सगुण साकार की एकता क्या है? तेरहवें अध्याय के चौदहवें श्लोक में भगवान ने इन्हीं तीनों रूपों की एकता की है। जैसे सर्वेंद्रिय गुणाभासम, अर्थात वो तत्व संपूर्ण इंद्रियों के विषयों को प्रकाशित करने वाला होने से सगुण निराकार है। सर्वेंद्रिय विवर्जितम निर्गुणम, अर्थात संपूर्ण इंद्रियों से और सत्व रज तम तीनों गुणों से रहित होने से निर्गुण निराकार है। सर्वभृत गुण भोक्तृ, अर्थात संपूर्ण संसार का भरण पोषण करने वाला तथा गुणों का भोक्ता होने से सगुण साकार है। इसके सिवाय और जगह भी तीनों रूपों की एकता बताई गई है, जैसे उसी को अव्यक्त और अक्षर कहा गया है तथा उसी को परम गति कहा गया है, और जिसको प्राप्त होने पर जीव फिर लौटकर नहीं आते वह मेरा परम धाम ब्रह्म, अविनाशी अमृत, शाश्वत धर्म और एकांतिक सुख का आश्रय मैं ही हूँ। अर्जुन ने भी विराट रूप भगवान की स्तुति करते हुए ग्यारहवें अध्याय के अठारहवें श्लोक में तीनों रूपों की एकता की है, जैसे त्वम अक्षरम परमम वेदितव्यम, यानी कि अर्थात आप ही जानने योग्य परम अक्षर अक्षर ब्रह्म होने से निर्गुण निराकार हैं। त्वमस्य विश्वस्य परम निधानम, अर्थात आप ही इस विश्व के परम आश्रय होने से सगुण निराकार हैं। त्वम शाश्वत धर्म गोप्ता, अर्थात आप ही Sanatan dharma के रक्षक होने से सगुण साकार हैं। तो ये तीनों ही जो है बातें अर्जुन ने भी कही हैं। अब जीवात्मा का स्वरूप क्या है कि गीता में जीवात्मा के स्वरूप के विषय में भगवान कहते हैं कि यह जीव मेरा ही सनातन अंश है, परंतु मेरा अंश होकर भी ये इस जीवलोक में जीव बना हुआ है और प्रकृति में स्थित इंद्रियाँ, मन आदि को अपना मानता है। प्रकृति में स्थित होकर अर्थात शरीर को मैं और मेरा मानकर ये सुख दुख का भोक्ता बन जाता है। प्रकृति जन्य गुणों का, विषयों का संग ही इसे ऊंच नीच योनियों में ले जाने का कारण बनता है। यह जीवात्मा मेरी परा प्रकृति है, पर इसने अपरा प्रकृति यानी शरीर संसार के साथ अहंता ममता करके इस जगत को धारण कर रखा है। अपरा पर प्रकृति के साथ इस परा प्रकृति का संबंध होने से ही संपूर्ण प्राणियों की उत्पत्ति होती है। इस जीवात्मा का वर्णन दूसरे अध्याय के ग्यारहवें से तीसवें श्लोक तक देही, शरीरी, नित्य, अविनाशी, अप्रमेय आदि शब्दों से किया गया है। तेरहवें अध्याय के पहले श्लोक में इसको क्षेत्रज्ञ और उन्नीसवें श्लोक में पुरुष कहा है। इसी को पंद्रहवें अध्याय के सोलहवें श्लोक में अक्षर कहा गया है। तात्पर्य यह है कि वास्तव में यह परमात्मा का अंश होने से परमात्मा स्वरूप ही है। राग के कारण प्रकृति के कार्य शरीर संसार के साथ संबंध जोड़ने से ही ये जीव बना है। वास्तव में यह शरीर में स्थित रहता हुआ भी न करता है और न लिप्त होता है। अभी देखिए कि सगुण निराकार, अब तीनों का हम जीवात्मा के साथ क्या लिंक है वो देखते हैं। सगुण पहला पहला चलते हैं, सगुण निराकार के साथ जीवात्मा की एकता। तो जीवात्मा के लिए कहा गया है कि उसको तुम अविनाशी समझो जिससे ये संपूर्ण संसार व्याप्त है। और सगुण निराकार परमात्मा के लिए कहा गया है कि जिसके अंतर्गत संपूर्ण प्राणी है और जिससे ये संपूर्ण संसार व्याप्त है, वह परम पुरुष परम पुरुष अनन्य भक्ति से प्राप्त होता है। मुझ अव्यक्त मूर्ति से यह संपूर्ण जगत व्याप्त है। जिस परमात्मा से ये संपूर्ण जगत व्याप्त है, उसका अपने कर्मों के द्वारा ही पूजन करना चाहिए। जीवात्मा को भी ईश्वर कहा गया है और सगुण निराकार परमात्मा को भी ईश्वर कहा गया है। तो कर्मों से आपको ईश्वर का पूजन करना है, ये तो वो हो गया सगुण निराकार। अब चलते हैं निर्गुण निराकार के साथ जीवात्मा की एकता कि जीवात्मा को भी संपूर्ण जगत में व्याप्त बताया गया है और निर्गुण निराकार परमात्मा को भी संपूर्ण चराचर प्राणियों में व्याप्त बताया गया है। जीवात्मा को नित्य, सर्वव्यापी, स्थाणु, अचल, अव्यक्त और अचिंत्य, अप्रमेय तथा कूटस्थ कहा गया है और निर्गुण निराकार परमात्मा को अनिर्देश्य, अव्यक्त, सर्वव्यापी, अचिंत्य, कूटस्थ, अचल और ध्रुव कहा गया है। तो जीवात्मा को भी परमात्मा कहा गया है और निर्गुण निराकार परमात्मा को भी परमात्मा कहा गया है। जीवात्मा को भी निर्गुण कहा गया है और निर्गुण निराकार परमात्मा को भी निर्गुण कहा गया है।
अभी देखिए, सगुण साकार के साथ जीवात्मा की एकता की जीवात्मा को भी महेश्वर कहा गया है और सगुण साकार परमात्मा को भी महेश्वर कहा गया है। तेरहवें अध्याय के दूसरे श्लोक में भगवान ने तू संपूर्ण क्षेत्रों में क्षेत्रज्ञ मेरे को ही जान, ऐसा कहकर जीवात्मा की अपने सगुण साकार के साथ एकता बताई है। सब स्वरूपों के साथ जीवात्मा की एकता बताने का तात्पर्य ये है कि इस जीवात्मा की परमात्मा के साथ एकता स्वतः है, परंतु शरीर के साथ एकता मानने से परमात्मा के साथ एकता का अनुभव नहीं होता। अतः साधक को चाहिए कि वह शरीर के साथ अपनी एकता न माने, प्रत्युत परमात्मा के साथ दृढ़ता से एकता मानकर साधन परायण हो जाए तो फिर उस एकता का अनुभव हो जाएगा। परमात्मा के सगुण निराकार, निर्गुण निराकार और सगुण साकार, इन तीनों रूपों के साथ जीवात्मा की तात्विक एकता और मान, मानी हुई भिन्नता है। मानी हुई भिन्नता मिटने पर तात्विक एकता का स्वतः अनुभव हो जाता है। कई आचार्य जीवात्मा और परमात्मा में अभेद मानते हैं और कई आचार्य भेद मानते हैं। भेद मानने वाले आचार्य भी तात्विक भेद नहीं मान सकते। हाँ, वे जीव अनेक हैं, इस दृष्टि से जीवात्मा और परमात्मा में जातीय एकता कह देते हैं, पर वास्तव में यह तात्विक एकता ही है, कारण कि जाति वह होती है जो एक होते हुए भी सब में अलग रहे। चेतन तत्व एक ही है और उसमें कोई भेद यानी अनेकता नहीं है, फिर उसमें जाति कैसे हो सकती है? अतः जीवात्मा और परमात्मा में तात्विक एकता है, अर्थात दोनों तत्व रूप से एक हैं। जीवात्मा अल्पज्ञ है और परमात्मा सर्वज्ञ है। जीवात्मा की अल्पज्ञता अविद्या के कारण है और परमात्मा की सर्वज्ञता उसकी शक्ति प्रकृति के कारण है। अगर जीवात्मा अविद्या को मिटा दे तो उसकी अल्पज्ञता नहीं रहेगी, और अगर परमात्मा अपनी शक्ति की अपेक्षा कर दे, अपनी शक्ति की तरफ दृष्टि न डाले, तो परमात्मा की सर्वज्ञता नहीं रहेगी। गीता शब्दमय ग्रंथ है, अतः इस लेख में गीता के शब्दों को लेकर ही जीवात्मा और परमात्मा की एकता की गई है। वास्तव में जीवात्मा और परमात्मा की तात्विक एकता किसी ग्रंथ आदि को लेकर नहीं है, प्रत्युत स्वतः सिद्ध है। अगर साधक किसी ग्रंथ को महत्व देता है तो वह उस ग्रंथ में वर्णित तत्व के साथ अभिन्न होने के लिए, उसमें अपने को लीन करने के लिए ही देता है। जब साधक में सांसारिक वस्तु, व्यक्ति आदि का महत्व नहीं रहता, तब तत्व से मानी हुई अभिन्नता मिट जाती है, अर्थात परमात्मा से अपनी तात्विक एकता का अनुभव हो जाता है। तात्विक एकता का अनुभव होने पर व्यक्तित्व का अभिमान नहीं रहता, क्योंकि वास्तविक तत्व में अभि व्यक्तित्व का अभिमान नहीं है। लोगों की दृष्टि में तो वह योगी, ज्ञानी अथवा प्रेमी कहा जाता है, पर वास्तव में वह योगी, ज्ञानी और प्रेमी नहीं रहता, प्रत्युत वह योग स्वरूप, ज्ञान स्वरूप और प्रेम स्वरूप हो जाता है। तत्व से एक होने के बाद अर्थात व्यक्तित्व का अभिमान मिटने के बाद योग और योगी, ज्ञान और ज्ञानी, प्रेम और प्रेमी, ये दो भेद नहीं रहते। जब तक दो भेद अर्थात व्यक्तित्व का अभिमान है तब तक तत्व के साथ एकता नहीं हुई। तो देखिए, जीवात्मा और परमात्मा जो है तत्व में एक ही हैं। जब हम अपना ये भेद मिटा देंगे तो हम जो है वो परमात्मा एक ही हो जाएंगे। तो ये भेद ही हमें मिटाना है। हमें अपने व्यक-, अ, अपना पर्सनल जो है, अ, एग्जिस्टेंस ही नहीं सोचना अलग से। जब हम अपना व्यक्तिगत वो मिटा देंगे तब हम परमात्मा में लीन हो जाएंगे। जी, क्या खाना पीना भी सांसारिक होता है? देखिए, खाना पीना तो एक क्रियामाण क्रिया है। क्रिया तीन तरह की होती है, तो ये क्रियामाण क्रिया है खाना पीना। देख लेती हूँ कोई क्वेश्चन है तो। कहाँ जाना है बिना नहाए, मुझे समझ में नहीं आ रहा आप लोग क्या लिख रहे हो। फिर से हर हर महादेव। मैंने आपको कितनी बार बोला है कि ये इस तरह के कमेंट्स ना किया करें जिसमें कोई भी जातियां लिखी हों। प्लीज़, मैं आपको लास्ट वार्निंग दे रही हूँ, वो आपके लिए पर्सनली नहीं है, सबके लिए है। ये लिखना बंद कर दीजिए। ये सब क्यों आप दे रहे हो? मैंने आपको पिछले ही स्ट्रीम में मना किया है, जैसे ही आप जातियों के बारे में लिखोगे मैं ब्लॉक कर दूंगी। आप सबको जय हिंदू राष्ट्र। आज हम जानेंगे दर्शन क्या है सुवेद जी से। तो अभी आपके कितने बजे हैं?
अभी आपके खाली पौने छः पचास हुए हैं क्या? अच्छा, तो हम क्या जल्दी शुरू कर दें वो? अभी तो छः पचास ही हुआ है ना, तो साढ़े सात बजे शुरू ना कर दें आज अ, दर्शन? बैटमैन जी सब कुछ उलट पुलट हो गया है, मेरे को टाइमिंग का बिल्कुल नहीं समझ में आ रहा है। तो आप मेरे को बताइए कि क्या हम आठ बजे ही रखें ये अम, अ, क्या बोलते हैं अपना जो मेन स्ट्रीम है। एक मिनट आप ऊपर आ जाइए, हम बैक में बात करते हैं। जय हिंदू राष्ट्र। बैटमैन जी प्लीज़ ऊपर आ जाइए, मैं एक लिंक दे देती हूँ। जय हिंदू राष्ट्र।